जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? इस बॉक्स के अंदर है Oppo Find N2 Flip latest market में एक और फ्लिप फोन है Samsung Galaxy Z Flip 4 I am sure आपने कुछ वीडियोस भी देखी होंगी इसकी। तो ओप्पो ने कई चीजें भाई अलग करी है Samsung से, वो चीजें बताऊंगा इस Video में। और इन केस जिसको भाई फ्लिप फोन बाय करना है उसे क्या सिलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि दोनों फोन ऑफिशियल मिलते हैं India में। अनबॉक्सिंग से शुरू करते हैं भाई। बॉक्स इसका काफी बड़ा है क्योंकि पहला फर्क यही मिल जाता है, Samsung Z Flip 4 के साथ कोई चार्जर वगैरह नहीं दिया जाता, पता है आपको बॉक्स में अलग से खरीदना पड़ता है। बट ओप्पो ने क्या कर रखा है, यहाँ स्मार्टफोन होता है वैसे। अब क्योंकि मैं इसको टेस्ट कर रहा था तो मैंने तो बाहर निकाल लिया था। ये जो चार्जर है 80 वोट का सुपर वूक चार्जर है, लेकिन फोन 44 वोट के चार्जर को सपोर्ट करता है। Type A to type C cable plus एक हार्ड ट्रांसपेरेंट कवर भी मिल जाता है। तो ये अच्छा लगता है, बॉक्स में काफी कुछ मिल जाता है। तो डिजाइन से शुरू करें। वैसे जैसे मेरे पास फोन आया ना, मुझे सबसे पहले एक चीज चेक करना था। सॉफ्टवेयर की ट्रिक देखी थी मैंने एक, वॉल्यूम बटन ऊपर ही होता है ना इस तरफ हर फोन में ऐसे ही, लेकिन जैसे ही फोन को फ्लिप करते हैं तो ये क्लोज हो जाता है, तो फोन के साथ वॉल्यूम बटन भी फ्लिप हो जाता है। ओप्पो ने भी ऐसा ही किया है, ये डाउन हो रहा है वॉल्यूम, लेकिन जैसे ही फोन को क्लोज करते हैं अभी ऑटोमेटिक वॉल्यूम अप बटन बन गया। दिमाग तो सही लगाया भाई दोनों ने। खैर वापस आ जाते हैं। जैसे सबसे पहले भाई ओप्पो फ्लिप बाहर आया था बॉक्स से, तो सबसे पहले ध्यान जाता है बाहर एक बड़ी डिस्प्ले है, उसकी बात अभी करेंगे। कलर काफी मैच करता हुआ है ये Samsung के Z Flip 4 से, बस हल्का लाइट कलर फील होता है। ओप्पो फ्लिप हल्का सा लेंथ में ज्यादा है और हल्का सा विड्थ ज्यादा है, तो ओप्पो फ्लिप थोड़ा बड़े साइज का फील होता है और थोड़ा थिक भी है। Samsung Z Flip 4 में 3700 mAh की बैटरी है, वहीं पे Oppo Flip N2 में 4300 mAh की बैटरी है। इसलिए फोन थोड़ा मोटा हुआ है, फोन थोड़ा बड़ा हुआ है, क्योंकि आपको तो पता ही होगा फ्लिप फोन में ना ब्रांड के लिए बहुत मुश्किल होता है बैटरी को लगाना, क्योंकि बीच में से ऐसे फ्लिप हो जाते हैं, आधी बैटरी इधर आधी बैटरी इधर, ऐसे डिवाइड करते हैं। लेकिन ओप्पो में आपको ज्यादा बैटरी एमएच मिल जाता है। दोनों ही ब्रांड का है भाई अपना अपना एक कि मल्टीपल टाइम इसको फोल्ड किया जा सकता है। जब मैं इसको रियल लाइफ में इसको फोल्ड करता हूँ, ये चीज़ अगर आप कभी Samsung स्टोर या फिर ओप्पो स्टोर पे जाएंगे तो टेस्ट करके देख सकते हैं। Samsung Z Flip में ये फ्लिप मैकेनिज्म होता है ना, इसको आप ओपन क्लोज करते हैं तो इसके अंदर ऐसे कोई मेजर साउंड फील नहीं होती और जहां मर्जी इसको हम लॉक कर सकते हैं अलग अलग पोजीशन पे। जैसे यहाँ तक तो वापस आ जाएगा, हल्का सा ऊपर गए, अब यहाँ यहाँ किसी भी एंगल पे आप इसको रोक सकते हो जहां मन करे यहाँ तक। सेम टाइम ओप्पो फ्लिप में हिंज थोड़ा लूज फील कराता है और ओप्पो के अंदर जो ये रोल होता है ना, ये फील कर सकते हैं। और मैं नोटिस किया ये यहाँ से भी वापस आ जाता है, यहाँ से भी वापस आ जाता है, मिनिमम यहाँ जाना पड़ता है। और कहीं भी छोड़ो देखो हिंज ऐसे थोड़ा लूज फील कराता है और यहाँ से यहाँ तक तो रुकेगा और यहाँ से ये गया नीचे। लेकिन एक चीज है, Samsung फ्लिप होने के बाद बीच में गैप क्लियर दिखाई देता है, लेकिन ओप्पो में नहीं दिखाई देता। ये फ्लैश जला के दिखाऊंगा तो लगेगा हल्का सा गैप है, बट ऐसे पता ही नहीं लगता कि कोई गैप है। और ओप्पो ने क्रीज पे बहुत अच्छा काम किया हुआ है। इसके ऊपर से अगर फिंगर स्वाइप भी करो ऑलमोस्ट ना के बराबर फील होता है। लेकिन Samsung का क्रीज क्योंकि ज़्यादा विजिबल है और फील भी ज़्यादा होता है अगर इसके ऊपर से अपनी फिंगर को स्वाइप किया जाता है। और साथ में जो ओप्पो के अंदर बाहर कवर डिस्प्ले है ना, ये Samsung से क्लियर बड़ी है, आपको दिखाई दे रही है। ये 3.2 इंच की 60 हर्ट्ज की डिस्प्ले है और इसके ऊपर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी अप्लाई कर सकते हो। आप यहाँ से नोटिफिकेशन पैनल एक्सेस कर सकते हो, यहाँ से आप क्या कर सकते हो, photo, video, portrait direct tap करो और इस तरीके से आप Video सैंपल ले सकते हो। डिस्प्ले बड़ी है तो ज़्यादा व्यू एरिया मिल जाता है और आप पूरे दिखाई देते हो, तो ये काफ़ी सही चीज़ है। और साथ में आप यहाँ से वेदर हो गया, अपने नोटिफिकेशंस हो गया, टाइमर वगैरह कस्टमाइज कर सकते हो। लेकिन हाँ, यहाँ पर डिस्प्ले भले बड़ी साइज की है, बट आप मैसेज वगैरह का रिप्लाई नहीं कर सकते, कुछ फिक्स टाइप दे रखे वही कर सकते हो। कीबोर्ड नहीं आता, वैसे चाहते तो दे सकते थे, कीबोर्ड टाइप हो जाता। बस यही है, इसके अलावा आप इस पर ज्यादा काम नहीं कर सकते। सेम Samsung के अंदर क्या है, डिस्प्ले छोटी है, यहाँ भी आप नोटिफिकेशन देख सकते हो, विजेट ऐड कर सकते हो, कैमरे को as a view finder use कर सकते हो। कवर स्क्रीन पर ना ही Samsung के अंदर ना ही ओप्पो के अंदर आप Video नहीं देख सकते। लेकिन एक एप्लीकेशन है भाई, कवर स्क्रीन ओएस, ये मतलब प्ले स्टोर में मिल जाती है। इसको इंस्टॉल करने के बाद ना, ये मैंने अनलॉक किया, ऐसे टैप किया, सारी एप्लीकेशंस यहाँ आ जाती है आपकी, जितनी है फ़ोन के अंदर, सारे काम कर पाओगे फ़ोन के। और फन फैक्ट पता क्या है, मैंने Samsung के अंदर भी यही एप्लीकेशन इंस्टॉल किया, यहाँ पर भी वो सारे काम आप कर सकते हो। हालांकि ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है और बीटा टेस्टिंग में तो कभी कभी क्रैश हो जाती है, सारे features यूज करने के लिए पैसा देना पड़ता है। बाकी फ्लिप फोन का कॉन्सेप्ट इसलिए आया था ताकि आप उसको ओपन करके सारे काम कर पाए। शायद इसीलिए ओप्पो ने इतनी बड़ी डिस्प्ले होने के बावजूद थर्ड पार्टी एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं दिया। बट स्टिल अगर आपका करने का मन है, ओप्पो में बड़ी डिस्प्ले है तो यहाँ पे सारी चीजें रन करना ज्यादा आसान है। और अगर मेन डिस्प्ले की बात करें, Oppo Flip 6.8 inch, Samsung Flip 6.7 inch, दोनों 120 हर्ट्ज डिस्प्ले है, दोनों एमोलेड है, दोनों अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले है, दोनों ब्राइट डिस्प्ले है। बट स्टिल अगर आप जानना चाहते हो ओप्पो की डिस्प्ले ज़्यादा ब्राइट फील होती है आउटडोर में। और परफॉर्मेंस के लिए ओप्पो फ्लिप के साथ आपको Dimensity 9000 plus processor, UFS 3.1 storage मिलता है और परफॉर्मेंस अच्छी है फोन की, कोई दिक्कत नहीं आती, आप सारे काम आसानी से कर सकते हैं अपने, गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं, ऑल्दो मतलब गेमर्स के लिए नहीं होते स्पेशली ये फोन। ये डिफरेंट टाइप के यूजर को टारगेट करता है जिनको डिफरेंट एक्सपीरियंस करना है। अगर आप जानना चाहते हैं ये प्रोसेसर कहाँ स्टैंड करता है, तो मैं अंतुतु स्कोर चेक कर रहा था। जैसे Samsung लास्ट ईयर आया था तो उस टाइम के लेटेस्ट एट प्लस जेन वन के साथ आया था, तो दोनों का स्कोर एकदम आसपास आता है, मोर और लेस सिमिलर परफॉर्मेंस मिलने वाला है आपको। और कैमरा यहाँ पे मिलता है हैसलब्लेड कोलैबोरेशन के साथ, आपने वन प्लस इलेवन के साथ ये कोलैबोरेशन देखा होगा। सो यहाँ पर मैंने फोटोज क्लिक करके देखी है, अच्छी फोटोज आ जाती हैं, लेकिन एट्टी नाइन्टी थाउजेंड के जो ये फोन है ये स्पेशली ऐसे कैमरा या Video को टारगेट नहीं करते। बट कुछ फोटोज दिखा देता हूँ, इनसे भी आप दोनों से अच्छी फोटोज क्लिक कर सकते हो। थोड़ा कलर डिफरेंसेस है, Samsung थोड़ा कॉन्ट्रास्टी फोटो देने की कोशिश करता है अलग अलग और थोड़ा कलर बूस्ट करता है। सिमिलरली ओप्पो भी अच्छी फोटोज देता है, लेकिन कॉन्ट्रास्ट कम और लाइट एक्स्ट्रा ऐड करता है। बाकी मैंने एकदम लो लाइट में देखा, ओप्पो फ्लिप जैसे कोई बैकग्राउंड में बल्ब जल रहा हो, लाइट जल रही हो, उसे बेटर कंट्रोल करता है मेन कैमरे से, और ultra wide angle camera Samsung Flip का बेटर मिलता है, उसमें ज्यादा डिटेल देखने को मिलती है। सेल्फी में लेकिन हमेशा तो नहीं Samsung बेटर निकलता, बट कई बार Samsung में डिटेल्स बेटर निकल के आते हैं। बाकी दोनों से आप 4K video recording कर सकते हैं। Samsung के साथ आप 4K 60 FPS तक जा सकते हैं, ओप्पो आपका 4K 30 FPS तक जाएगा। Samsung सेल्फी में भी 4K recording कर सकता है, ओप्पो नहीं कर सकता, सिर्फ 1080p video recording करेगा। हालांकि आप मेन कैमरा से दोनों को ऐसे कैम कॉर्डर बना के या ऐसे फ़ोन को रख के आप फोर के Video शूट कर लेंगे मेन कैमरा से ही। तो ऐसा कुछ है। बाकी ओप्पो Flip Phone की बात करें, कवर डिस्प्ले भी अच्छा काम किया है भाई, बड़ी है और अंदर क्रीज जो है ना स्वाइप करते हुए कम फील होता है। तो hardware wise, design wise Oppo no doubt काफी प्रीमियम फील होता है। लेकिन जब बात आती है सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की ना, वहां पर डेफिनेटली ओप्पो ने प्रीमियम फील नहीं दिया हुआ है। अब आप खुद सोचो, आप नाइन्टी थाउजेंड रुपीज मतलब नब्बे हजार रुपये दोगे तो यहाँ पर आपको जोस, जियो सिनेमा जैसे ब्लोटवेयर मिलते हैं, हॉट ऐप, हॉट गेम और हॉट फ्री गेम जैसी चीजें मिलती हैं। और इनको अगर ओपन करो तो भाई यहाँ पे रिकमेंडेशन तो आती है, लेकिन ड्रीम इलेवन, तीन पत्ती, ऐसे गैम्बलिंग एप्लीकेशन की रिकमेंडेशन देना डेफिनेटली इस रेट में नहीं होना चाहिए। साथ ही में हॉट ऐप, हॉट गेम को ऐप मार्केट से डिसेबल कर सकते हैं, बट ये कुछ नया है यहाँ पर हॉट फ्री गेम्स, इसको डिसेबल करने का ऑप्शन भी नहीं दिखा मुझे। और साथ में ओप्पो फ्लिप में ना 120 हर्ट्ज डिस्प्ले, तो ये 120 हर्ट्ज के साथ ही रहता है, ये अडेप्टिव नहीं है, कम नहीं होता। सेम सिचुएशन में Samsung के साथ जैसे ये 120 हर्ट्ज है, अगर मैं कुछ काम नहीं करूँगा तो ये स्विच कर जाएगा 24 हर्ट्ज तक। ये अडेप्टिव रिफ्रेश रेट है, बैटरी बचाने में हेल्प करता है। और कलर ओएस है तो इनमें आज तक ये फिक्स नहीं हुआ कि भाई यूट्यूब ओपन करो ये 60 हर्ट्ज पे स्विच कर जाता है ऑटोमेटिक। फोटोज एप्लीकेशन ओपन करें तो यहाँ पर 60 हर्ट्ज पे स्विच कर जाता है। सेम सिचुएशन में Samsung फ्लिप में हर जगह 120 हर्ट्ज अच्छे से ऑप्टिमाइज है। जैसे अगर मैं फॉर एग्जाम्पल यहाँ से यूट्यूब ओपन करता हूँ ये 120 हर्ट्ज ही रहता है, या फिर गूगल फोटोज ओपन करता हूँ, ये देखिए यहाँ पर 120 हर्ट्ज ही रहता है। या फिर छोटी छोटी चीज़ें जैसे फॉर एग्जांपल मैं कैमरा एप्लीकेशन ओपन करता हूँ और जैसे ही मैंने ऐसे किया हल्का सा तो दोनों फ़ोन इस मोड में चले जाते हैं ना, नीचे ऑप्शन आ जाते हैं। लेकिन अगर मैं फोटो क्लिक करता हूँ, यही फोटो ओपन करता हूँ, दोबारा ऐसे करता हूँ फ्लिप को हल्का सा, तो देखो यहाँ पे अलग ऑप्शन आ जाते हैं Samsung में कि यहीं से आप अलग अलग फोटो देख लो। इसमें कुछ नहीं होता, ऐसा ऑप्शन नहीं आता। तो यहाँ पे डेफिनेटली Samsung के फ्लिप फोन के साथ सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस ज़्यादा पॉलिश्ड मिलता है। Samsung गूगल के साथ मिलकर फ्लिप या फिर फोल्ड के सॉफ्टवेयर को अलग से कस्टमाइज करता है। और साथ में ये फोर्थ जनरेशन है, Samsung को पूरा टाइम मिला इस पे काम करने के लिए। वो प्रैक्टिकल मार्केट में इनके फोन काफी सारे आ गए, जबकि ओप्पो ने अभी बहुत अच्छा किया है, लेकिन अभी मे भी इनका अगला जनरेशन आएगा वो और पॉलिश्ड होगा। और मुझे लगता है पर्सनली ओप्पो ने यहाँ पे सब कुछ अच्छा किया, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस बेटर करना चाहिए। और साथ में बिगेस्ट मिस्टेक क्या कर दी, दोनों ऑफलाइन फोन है, ऑफलाइन फोन होने के बावजूद Samsung के फ्लिप से ओप्पो का फ्लिप महंगा है और महंगा होने के साथ फीचर ज्यादा होने चाहिए थे, जबकि ऐसा नहीं है। यह Samsung में आपको वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा, I P eight की रेटिंग मिल जाती है, गलती से पानी में अगर आपका फोन चला जाए तो ज्यादा सेफ रखता है। ये तीनों चीजें आपको ओप्पो फ्लिप के साथ नहीं मिलती। हालांकि इन पे कुछ ऑफर्स भी हैं, जैसे ओप्पो फ्लिप पे 5000 का डिस्काउंट है, Samsung फ्लिप पे 7000 का एच डी एफ सी बैंक के साथ कैशबैक है और टू ट्रिपल नाइन रुपीज के साथ इनकी गैलेक्सी वॉच 4 मिल सकती है। तो फिर से कहूंगा ओप्पो ने अच्छा काम किया है, कोई क्रिटिसिज्म नहीं दे रहा हूं मैं, लेकिन जब comparison आता है Z Flip 4 से, क्या बेटर है ओप्पो Flip 4? आंसर है नो। सिर्फ features की वजह से नहीं, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी मैटर कर जाता है। बट हाँ, अच्छा लगता है, काफी सारे ब्रांड्स अपना फोल्डेबल फ्लिप लेकर आ रहे हैं, कंपटीशन बढ़े, मजा तभी आता है। आपको कैसी लगी Video, कौन सा फोन ज़्यादा अच्छा लगा, कमेंट करके बताइए। Video पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले Video में।